एनर्जी ऊर्जा को हम किस तरह से यूज़ कर सकते हैं। प्लांट है, आपकी मशीनरी है, टेक्नोलॉजी है, बहुत आपने काम किया है। NTPC के चेयरमैन ने भी आपकी तारीफ करी थी।
पराली की समस्या का समाधान ये पैलेट है। पराली से पैलेट से पावर, और उससे पैलेट पावर से और पैसा, बिल्कुल ऐसी सरकार ने सर्वमुखी मतलब सर्व समाहित सर्वहिताई योजना की ये शुभारंभ किया है।
पराली, पैलेट और पावर, 3P। जी।
मेड इन इंडिया प्लांट हमने बनाए, ये टेक्नोलॉजी इंडिया में सबसे पहले हमने बनवाई। जो सबसे अहम बात है, जो मंत्री जी ने भी कही, ग्रामीण रोजगार, ये इंडस्ट्रीज गांव में रोजगार दे सकती है।
मशीनरी की खासियत बताइए सर।
मशीन की खासियत ये है कि 6 mm, 8 mm, 10 mm पैलेट ये बना सकती है। सबसे लोएस्ट कॉस्ट पे हम पैलेट मैन्युफैक्चरिंग कर सकते हैं।
इन्वेस्टमेंट कितना होगा, मिनिमम इन्वेस्टमेंट कितना होगा, ये भी।
सरकार ने इसकी फाइनेंसिंग की भी इसको प्रायोरिटी सेक्टर में ले रखा है।
मार्केट में ये सेल कहाँ पर होगा, कहाँ कहाँ पे बिकेगा ये?
चिमनी में धुआं निकलता है ना, उसी गेट में घुस जाओ, वहां पर वो चलता है। जो जल सकता है वो चल सकता है।
नमस्कार, मेरा नाम आज़ाद कबीर है, आप देख रहे हैं A news today. आज uttar pradesh की राजधानी लखनऊ में एनर्जी ऊर्जा से संबंधित एक वर्कशॉप का आयोजन किया गया है। आयोजक जो हैं uttar pradesh राज्य विद्युत उत्पादन निगम लिमिटेड हैं और यहाँ माननीय मंत्री श्री AK Sharma ji मौजूद थे, ऊर्जा मंत्री भी हैं। और इस वक्त अभी जो वर्कशॉप अभी जारी है, चल रहा है, अलग अलग कंपनीज पार्टिसिपेट कर रही है। एनर्जी के सेक्टर में क्या टेक्नोलॉजी आई है, किस तरह से जो पराली है या पैलेट है, बहुत सारी टॉपिक हैं, ये स्पेशलाइज फील्ड है। थर्मल पावर की हम बात कर लें तो इस वक्त हमारे साथ बात करने के लिए मुकेश पटेल जी हैं। इनकी कंपनी का नाम हम आपको बता दें, कंपनी का नाम आप देख सकते हैं, इधर भी देख सकते हैं और आप इधर भी देख सकते हैं, Satyajit renewable engineering private limited, Gujarat based company है सर ये, राजकोट।
राजकोट।
मुकेश जी, पहले तो बहुत बहुत स्वागत है आपका A news today पे।
धन्यवाद
सर, हमने देखा कि अभी आपकी स्पीच चल रही थी और बहुत ही आसान और बिल्कुल सहज तरीके से आपने किस तरह से पावर जो है यानी एनर्जी ऊर्जा को हम किस तरह से यूज़ कर सकते हैं, जो पराली का एक प्रॉब्लम होता है कि प्रदूषण क्रिएट करती है, आपके पास आपकी जो प्लांट है, आपकी मशीनरी है, टेक्नोलॉजी है, बहुत आपने काम किया है। NTPC के चेयरमैन ने भी आपकी तारीफ़ करी थी। क्या कहना है सर, इसको थोड़ा विस्तार से हमारे दर्शकों को बताएं।
जी, ज़रूर। ये ओरिजिनली बात है पराली की समस्या का समाधान का। पराली की समस्या का समाधान ये पैलेट है, क्योंकि किसानों को जो दंडित करके और जेलों में भरने वाली बात थी वो गई गुजरी बात हो गई। आज ये है कि प्रोत्साहित जो पराली की जो किसान है उसको प्रोत्साहित करने की बात है कि पराली को आप सेग्रीगेशन करो, इकट्ठा करके पैलेट प्लांट पे लाओ, पैलेट बना के और एंटरप्रेन्योर पावर प्लांट तक देंगे। पराली से पैलेट से पावर, और उससे पैलेट पावर से और पैसा, बिल्कुल 3 4 भी हो गया, यस।
पराली, पेलेट और पावर, 3P, अच्छा 4P, अच्छा पैसा भी।
तो पराली से पैसे कमाने वाली बात आज आ गई है। ऐसी सरकार ने सर्वमुखी मतलब सर्व समाहित सर्वहिताई योजना की ये शुभारंभ किया है 2017 में। 2017 से लेके आज तक में लोगों ने विविध प्रकार की बहुत सारी पराली जला के जलाई नहीं और पैलेट बना के पावर प्लांटों में जलवाई। ऐसे ऐसे में एनटीपीसी ने भी इनिशिएटिव लेके एनटीपीसी विविध प्लांटों में जला भी रही है पैलेट प्लांट खूब हमने लगवा भी दिए और उनको इनिशिएटिव लेते हुए हमने सर्वप्रथम भारत में ये पैलेट मैन्युफैक्चरिंग प्लांट, पहले इंपोर्टेड प्लांट आते थे, ये make in India, made in India plant हमने बनाए। ये टेक्नोलॉजी इंडिया में सबसे पहले हमने बनवाई और सभी सभी देशवासियों को अभी हम पैलेट प्लांट लगवा रहे हैं। और पराली से अलावा भी बहुत हमारे देश में जो एग्रो रेसिड्यूज है उसको कलेक्शन करके और पैलेट मार्फत मतलब बायोफ्यूल हम बना के और पावर प्लांट और इंडस्ट्रीज़ में हम जलवाते हैं। उससे वातावरण तो शुद्ध रहता ही है, किसानों की आय तो होती है, लेकिन जो सबसे अहम बात है जो मंत्री जी ने भी कही, ग्रामीण रोजगार। क्योंकि स्किल है, कोई भी स्किल वर्कर है उनको तो शहर में रोजगार मिल जाता है, गांव में रोजगार नहीं मिलता। ये 100% रूरल इंडस्ट्रीज है, रूरल में ये इंडस्ट्री चलने वाली है। रूरल में, ग्रामीण में मनरेगा और खेती के अलावा कोई रोजगार नहीं होता है। ये इंडस्ट्रीज गाँव में रोजगार दे सकती है। दूसरा, इसमें कोई स्किल की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि किसानों को और ग्रामीणों को पराली कलेक्शन करने का ऑलरेडी स्किल होता ही है। इसीलिए इससे ग्रामीणों को अतिरिक्त इनकम करने के लिए, ग्रामीणों को रोजगार देने के लिए शुद्ध रूप से ये योजना है और बहुत बढ़िया योजना है और अच्छी तरह से चल रही है।
सर अगला अहम सवाल आपसे ये किया जाएगा कि एक तरफ हम देखते हैं कि जो पराली है वो एक बहुत ही चिंता का विषय बन जाती है, खेतों में उसको जला दिया जाता था, लेकिन आपकी कंपनी ने, सत्यजीत कंपनी ने, रिन्यूएबल engineering प्राइवेट लिमिटेड, आपने मशीनरी बनाई है, टेक्नोलॉजी, और आप बता रहे हैं कि पहले हमें विदेशों से इंपोर्ट करना पड़ता था मशीनरी, अब ये प्योर मेक इन इंडिया है। मशीनरी की खासियत बताइए सर।
मशीनरी की खासियत ये है कि ये machinery vertical ring die machine है जो पैलेट बनाती हैं। जो ये वाली मशीन है vertical ring die machine, yes.
अच्छा, ये इस तरह का
ये मशीन में पैलेट बनाने के लिए सबसे पहले मटेरियल को ग्राइंडिंग करना होता है। मटेरियल को ग्राइंडिंग करके और फिर पैलेट बनाते हैं। ये मशीन की खासियत ये है कि 6 mm, 8 mm, 10 mm पैलेट ये बना सकती है। दूसरी मशीन हमारी प्रेस डाई मशीन है, इसमें हम 16-18 mm पैलेट बना सकते हैं। इस दोनों की खासियत ये है कि सबसे लोएस्ट कॉस्ट पे हम पैलेट मैन्युफैक्चरिंग कर सकते हैं, जो हमारे देश को एफोर्डेबल है और दूसरा पावर प्लांट को एफोर्ड है। ये इसकी खासियत है।
अभी ये ना थोड़ा हमारे दर्शकों को बताइए कि है ना पैलेट का कुछ यहाँ पे डब्बे में चीज़ें रखी हुई है, थोड़ा आप हमें ना एग्जांपल दे करके हमारे दर्शकों को बताइए। और अगर इस इंडस्ट्री में कोई बिजनेस मैन एंटरप्रेन्योर अगर आना चाहता है, इन्वेस्ट करना चाहता है, तो कैसे आ सकता है और इन्वेस्टमेंट कितना होगा, मिनिमम इन्वेस्टमेंट कितना होगा, ये भी बताइए।
जी बिल्कुल, बहुत बढ़िया। कोई भी रूरल एरिया में व्यक्ति 15-20 लाख से लेके 50 लाख लगाए, उस हिसाब से कैपेसिटी बिल्डअप कर सकता है। रोज़ाना 20 टन प्रोडक्शन करना है तो उनको 20-25 लाख की लागत से बाकी का बैंक से आसानी से फाइनेंस हो जाता है। दूसरी बात, सरकार ने इसकी फाइनेंसिंग की भी इसको प्रायोरिटी सेक्टर में ले रखा है, इसलिए ओब्लिगेशन के साथ में बैंकों को इसको फाइनेंस करना होता है। अगर वो फाइनेंस साल में इतना नहीं करती है, ओब्लिगेशन सेक्टर होता है कोई भी उसमें, तो उनको दंड होता है, दंडित होते हैं। इसलिए ये प्रायोरिटी सेक्टर में ला दिया है। आसानी से नेशनलाइज बैंक में कहीं भी जाएंगे फाइनेंस हो जाता है, तो आप 20-25 लाख रुपए लगा के 1 करोड़ रुपए तक लगा सकते हैं। उसमें जितनी उसमें ज़्यादा लागत होती है तो ज़्यादा कैपेसिटी का प्लान
मतलब मिनिमम 20-25 लाख की लागत ही, मिनिमम लागत जो लगनी है 20-25 लाख
20-25 लाख खुद का, बाकी का फाइनेंस हो जाता
फाइनेंस हो जाएगा। सर अभी आपने बहुत सारी जानकारी दी, अभी हम देख रहे हैं कि ये पैलेट है, ये पैलेट है,
है। जी यस, ये पैलेट है, बायोमास पैलेट है।
बायोमास पैलेट कहते हैं।
यस
तो पहले ये पराली हुआ करती थी, पहले पराली से ये आपकी मशीन ने इसको पैलेट बना दिया,
यस, बिल्कुल पैलेट बना दिया और ये शुद्ध रूप से रिन्यूएबल और ऑर्गेनिक फ्यूल हो गया। मैं इसको नाम दिया है ऑर्गेनिक फ्यूल।
ऑर्गेनिक फील्ड है ये।
यस,
तो ये अब इस पैलेट को अभी आपने बताया कि मिनिमम 20-25 लाख रुपए का इन्वेस्टमेंट होता है और फाइनेंस भी हो जाएगा। यानी एक सेटअप अगर कोई बिजनेस करना चाहे, एक प्लांट लगाने के लिए 25 लाख में उसका प्लांट शुरू हो जाएगा या और भी फंड की ज़रूरत है?
नहीं, फंड की ज़रूरत पड़ेगी, उसको बैंक से फाइनेंस कराना होगा। 25 लाख तो खुद का इन्वेस्टमेंट होगा, क्योंकि बाकी का लैंड के अलावा 25 लाख रुपए लगेगा।
हाँ
बाकी लैंड उसमें कम से कम 1 एकड़ की ज़मीन लगेगी।
हाँ, लैंड के अलावा लैंड कितने एकड़ की ज़मीन लगती है कम से कम?
हाँ, क्योंकि जो रूरल एरिया में, और इसमें एकड़ वाली ही ज़मीन चल सकती है, क्योंकि हमारा जो एग्रो रेसिड्यू है वो सीजनल होता है, तो सीज़न के अलावा इसको स्टॉक करना होता है, इसलिए लैंड की आवश्यकता होती है। अन्यथा शेड तो 5000 स्क्वायर फीट में भी बिजनेस हो सकता है, लेकिन लैंड हमें चाहिए रॉ मटेरियल को स्टोरेज करने के लिए। यस
अगला सवाल ये होगा सर कि अब ये जो है ये अल्टीमेटली पैलेट जो है, अब मान लीजिए कि एक नॉर्मल व्यवसायी है जो बिजनेसमैन है, उद्यमी है, उसने इन्वेस्टमेंट कर दिया 50 लाख या 1 करोड़ या 25 लाख इन्वेस्ट कर दिया। अब अल्टीमेटली मार्केट में ये सेल कहाँ पर होगा, कहाँ कहाँ पे बिकेगा ये, प्रॉफिट कहाँ से आएगा?
यस, पहले हमारी जो बात थोड़ी एक आधी रहेगी, फिर मैं आपको ये इसका आंसर देता हूँ कि 25 लाख सिर्फ मैंने इनिशियल आपको बताया था। 25 लाख से या कैपिटल अमाउंट वो भी 25 से 1 करोड़।
कैपिटल
उसमें छोटा अगर काम करते तो 25 लाख है, आप बड़ा कॉमर्शियली काम करते हैं तो 50 से 1 करोड़ रुपए चाहिए। और दूसरी बात जो आपने अभी पूछी कि ये सेल कहाँ कर सकते हैं, तो सेल मैं आपको बताऊँ, मुझे अक्सर क्वेश्चन पूछा जाता है क्योंकि मैं सेमिनारों में जाता हूँ, तो आपने ये पूछा नहीं, मैं उसका भी एक आंसर दूंगा, एक बात करूंगा कि इसमें क्या क्या चीज़ें चल सकती हैं, मतलब रॉ मटेरियल क्या चल सकता है, सिर्फ पराली नहीं। तो मैं उसका एक ही लाइन में आंसर देता हूँ, जो जल सकता है वो चल सकता है, वो चल सकता है।
अच्छा, जो जल सकता है वो चल सकता
और फिर मुझे पूछते हैं कि प्लेट बनाने के लिए, और फिर दूसरा क्वेश्चन जो आपने पूछा कि ये चल कहाँ सकता है,
है पैलेट बनाने के लिए। और अगला सवाल आपसे क्या पूछा जाता है? हाँ चलेगा, हाँ।
तो मैं उसका एक लाइन में आंसर देता हूँ, जो चिमनी में धुआं निकलता है ना, उसी गेट में घुस जाओ, वहाँ पर वो चलता है। मतलब पूरी इंडस्ट्रीज़ में जहाँ पर भी धुआं निकलता हो, जलाई जा सकती है कोई भी चीज़ है, वहाँ पर ये चल सकता है।
यानी हम अगर ये कहें कि कोयले का ये सबसे बड़ा विकल्प है ये।
यस, ये ऑर्गेनिक कोल है, वाइट कोल सब कहते हैं, लेकिन मैंने उससे आगे भी ये ऑर्गेनिक, क्योंकि हम आजकल ऑर्गेनिक की बात करते हैं, ऑर्गेनिक सब्जी, ऑर्गेनिक धान, फल, सब्जियां जो भी है, तो फ्यूल के रूप में भी हमने इसको ऑर्गेनिक फ्यूल का नाम दिया है। ये ऑर्गेनिक फ्यूल है। तो इंडिया में ये सबसे पहले हमने बनवाया इसकी मशीनरी, और सबसे प्रथम हम ही इसके निर्माता है जो भारत में। और हम ये भी दावा करते हैं कि जो वर्टिकल रिंग डाई मशीन है, जो अजूबा हम लाए हैं, जो कम लागत में ये मशीन हमने बनाई है इंडिया में।
मशीन के बारे में आप जिक्र कर रहे हैं, मशीन की तरफ आप बता दीजिए थोड़े, मशीन कौन कौन सी मशीन है। आप कैमरा एक बार आप मशीनों की तरफ लेकर के आ जाए, बताइए सर कहाँ से स्टार्ट है?
ये वर्टिकल रिंग डाई मशीन है।
अच्छा, ये वाली,
हाँ, ये वर्टिकल रिंग डाई मशीन, इसमें 6-8 mm जो पैलेट बनती है, मेन है जो हमने जो अजूबा किया है वो ये प्रोडक्शन कॉस्ट का है।
हाँ ठीक है,
कम लागत में कोई भी चीज़ कम लागत में बननी चाहिए। ये हमारे प्रधानमंत्री जी से लेके और हमारे देश के जो साइंटिस्ट अभी चंद्रयान भेजा वो भी कम लागत में भेजा। ये से हम पैलेट जो है वो कम लागत में बना देते हैं, ये सबसे बड़ी, क्योंकि मेंटेनेंस हमारी जेब में ले जाना, हमें प्रॉफिट हमारी जेब में ले जाना चाहिए।
बहुत ही इम्पोर्टेंट बात। और ये मशीनों के अलावा और भी बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे हमें दिख रही हैं।
ये कूलर मशीन है पैलेट में, क्योंकि पैलेट बनता है तो थोड़ा गर्म भी होता है, तो ठंडा करने के लिए बड़ी कैपेसिटी का लगाते हैं तो कूलर भी रिक्वायरमेंट पड़ती है। फिर ये पैकेजिंग मशीन है, तो जब छोटी क्वांटिटी में जहाँ भी इंडस्ट्रीज़ को ऐसी हैं जो पैलेट बर्नर भी आते हैं, पैलेट बर्नर में जलाने के लिए भेजते हैं, या तो कोई ऐसी इंडस्ट्रीज़ है जहाँ पर न्यूसेंस नहीं फैले उसके लिए पैकिंग भी मांगती है, तो पैकिंग मशीन भी हम प्रोवाइड करते हैं।
पैकेजिंग मशीन है, पैकेजिंग मशीन दिखा दीजिए।
तो वहाँ पर जहाँ पर पैकिंग मशीन की पैकिंग की आवश्यकता होती है वहाँ पर पैकिंग मशीन चाहिए।
अभी हमने आपकी स्पीच में ये बात सुनी कि जो डिमांड है पैलेट की वो कभी ख़त्म नहीं होनी है। थर्मल पावर प्लांट जितने भी है जहाँ बिजली बनती है वहाँ इसका यूजेस ज़्यादा है, मैं सही कह रहा हूँ?
बिल्कुल, थर्मल पावर प्लांट भी, दूसरा इंडस्ट्रीज़ भी, जो थर्मल बेस्ड कोई भी इंडस्ट्रीज है, कोल बेस्ड इंडस्ट्रीज है, कोई पावर प्लांट में अभी सरकार ने इनिशिएटिव लिया, उसके बाद में पहले भी पहले इंडस्ट्रीज़ में जला करती थी और आज भी जल रही है। इंडस्ट्रीज़ अभी आजकल यूज़ कर रही है जो ऑटोमेटिक फीडिंग यूनिट और जहाँ भी जो FBC boiler जिसको बोलते हैं, फ्लूइडाइज बेड बॉयलर, उसमें पैलेट ही जलती है 100%।
अच्छा सर, अब ये बताइए कि अगर किसी को आपके कंपनी से आपसे मिलना हो, कंपनी से प्रोडक्ट लेने हैं, मशीनरी के बारे में जानकारी लेनी है, किस तरह से वो संपर्क कर सकते हैं?
जी, आप हमारी कंपनी की वेबसाइट पर संपर्क कर सकते हैं और satyajit.sre@gmail.com, उसमें हमें मेल भेज के भी आप संपर्क कर सकते हैं। दूसरा, आप हमारे कंपनी का मोबाइल नंबर में 9001044009 पे भी हमें संपर्क कर सकते हैं। और यस
ये हम फ्लैश भी कर देंगे नंबर को, स्क्रीन पे हम फ्लैश भी कर देंगे जी।
जी,
अच्छा, एक अहम सवाल सर अंत में कि मिनिमम इन्वेस्टमेंट, आपकी सारी मशीनरी खरीदने के लिए मिनिमम खर्चा कितना है?
मिनिमम खर्चा आप, मैं ये पूरा प्रोजेक्ट की बात होती है, सिर्फ मशीनरी की बात नहीं होती।
प्रोजेक्ट, हाँ,
बाकी जो मिनिमम हमारी मशीनरी की बात करें तो 21-22 लाख रुपए में हमारी एक मशीन आ जाती है, लेकिन एक मशीन से काम नहीं चलता है, विविध मशीनें चाहिए।
कितनी मशीनें हैं टोटल?
टोटल 4 प्रकार की मशीन।
4 प्रकार की मशीनें, चारों जरूरी हैं।
यस, नहीं ऐसा नहीं है, कैसा आप काम करते हैं उसी हिसाब से। जैसे सेमी ऑटोमेटिक भी है और ऑटोमेटिक भी है। ऑटोमेटिक में 4 आती है, सेमी ऑटोमेटिक में 3 आती है, और उससे भी सेमी करते हैं, सिर्फ ओनली एक मशीन से भी व्यक्ति काम कर लेता है, अगर करना हो तो ओनली मशीन ले ले तो भी काम हो सकता है।
ठीक है, तो 4 मशीनें, अलग अलग मशीनें, सबका काम अलग अलग है।
अलग अलग है, कोई ऑटो फीडिंग करती है, कोई ग्राइंडिंग करती है, कोई पैलेटिंग है, कोई ट्रैवलिंग कूलिंग कन्वेयर बेल्ट है, तो ये सबका अलग अलग काम है। लेकिन कई लोग हैं जो छोटे लेवल पे काम करें तो वो सिर्फ प्लेट मशीन 20 लाख 22 लाख की लेके भी और 25-26 लाख की, दो प्रकार का हमारा मॉडल है, वो लेके भी काम कर सकते हैं।
एक अंत में सर, हमारे जो दर्शक हैं और पूरे uttar pradesh की जनता, पूरे भारत की जनता से आप बिजनेसमैन से जो इन सब बिजनेस में रिन्यूएबल एनर्जी में इंटरेस्ट रखते हैं, क्या कहना चाहते हैं, क्या समझाना चाहते हैं?
जी, मैं पूरे देशवासी, हमारे जो भाई हैं सबको, जो ग्रामीण रूरल एरिया में ये फेस करते हैं कि हमें रोज़गार की या हमें बिजनेस करना है, उसको सबको मैं ये सलाह दूंगा कि ये बढ़िया अपॉर्चुनिटी आई है कि हमारे गांव में, हमारे घर पे रह के भी हम ये बिज़नेस कर सकते हैं, क्योंकि बायोमास भारत में सब जगह पे अवेलेबल है। आप आइए, हमसे जुड़िए, हम ट्रेनिंग प्रोग्राम भी करते हैं, आप कैसे बिज़नेस लगा सकते हैं, कैसे बिज़नेस आपको लगाना चाहिए, कैसे करना चाहिए, कैसे मार्केटिंग, सब हम आपको मतलब माहिती देंगे। और उसके लिए हमारा 3 दिन का वर्कशॉप भी है, वो भी आप अटेंड कर सकते हैं। और वो करने के बाद में आप अपने गांव में भी फैक्ट्री लगा के और नियरेस्ट के पावर प्लांट या तो नियरेस्ट में कोई भी इंडस्ट्रीज़ को सप्लाई करके आप घर बैठा ये बिज़नेस कर सकते हैं। उसके लिए आज नेशनलाइज बैंक से लेके सरकार की सब्सिडियों से लेके सब कुछ सुविधा उपलब्ध है और हमारी मदद आपको हर हमेशा ज़रूर मिलती रहेगी।
Thank you sir, thank you so much joining with us.
Thank you.
आप सुन रहे थे मुकेश पटेल जी को, और यहाँ पे एक इम्पॉर्टेंट बात निकल करके ये आई है कि 4P का जिक्र किया, 4P यानी 4P में सबसे पहले P से पराली, उसके बाद पैलेट, पैलेट से पावर और पावर से पैसा। तो ये एक सेक्टर है रिन्यूएबल एनर्जी में, और अगर आपको अधिक जानकारी चाहिए या आप इस बिज़नेस में इंटरेस्टेड हैं या इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो आप मुकेश पटेल जी से आप कांटेक्ट कर सकते हैं। इनकी कंपनी है, कंपनी के बारे में हम आपको बता दें और फ्लैश भी कर देंगे number. Satyajit renewable engineering private limited Gujarat based company है, पैन इंडिया वर्क करती है। देश और दुनिया की खबर देखने के लिए, uttar pradesh की खबर देखने के लिए आप बने रहिए A news today के साथ।